डियर सब्सक्राइबर, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं झारखंड में फ्रेंड अच्छी खासी वैकेंसी फ्रेंड फिर से निकल के आ चुका है। यहाँ पे फ्रेंड आप स्क्रीन पे देख सकते हैं झारखंड में पुलिस कांस्टेबल को लेकर के फ्रेंड फाइनली जो कि अच्छी खासी पोस्ट पे वैकेंसी निकल के फ्रेंड आया हुआ है। कब से स्टार्ट होने वाला है, क्या क्वालिफिकेशन है, कि क्या फीस लगने वाले, तो सारे टॉपिक के ऊपर में बात करने वाले हैं। क्या हाइट लगेगा फ्रेंड, मेल फीमेल कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो सारी चीज़ के बारे में। तो सबसे पहले फ्रेंड आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो कि झारखंड के लिए फ्रेंड ये वैकेंसी है और जो कि इसका पोस्ट नेम अगर आप देखेंगे झारखंड कांस्टेबल लोग को लेकर के फ्रेंड यहाँ पे जो कि वैकेंसी निकल के आया हुआ है 2024 और इसका जो फ्रेंड स्टार्टिंग डेट है 22 जनवरी 2024 से स्टार्ट होने वाला है और जो कि लास्ट डेट आपका 21 फरवरी 2024 रहने वाला है। फीस की अगर फ्रेंड बात करें तो आप 23 फरवरी तक फीस को पेमेंट कर सकते हैं और वहीं पे फीस की अगर बात करें तो फ्रेंड जो आपका फीस जो लगने वाला है अमाउंट फॉर्म चार्ज वो फ्रेंड आपको यहाँ पे एक सौ रुपये चार्ज लगेगा general BC EBC EWS candidate को। SC ST of Jharkhand candidate के लिए पचास रुपये चार्ज है। इनकेस फ्रेंड अगर अदर स्टेट वाले फॉर्म को फिलअप करते तो उसके लिए फ्रेंड जो कि यहाँ पे सौ रुपये चार्ज रहने वाला है क्योंकि वो जनरल से अप्लाई होंगे। पर फ्रेंड अभी जो है कि क्लियर नहीं किया गया कि ये अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं। मैं आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सिंपली ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे आप अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगा, जो कि फ्रेंड आपका झारखंड में फ्रेंड जितने भी फ्रेंड जिले हैं जिले वाइज आपको यहाँ पे वैकेंसी दिया गया है कि किस जिले में कितना वैकेंसी है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा फ्रेंड, आपको हर एक जिला वाइज आपको यहाँ पे पोस्ट दिया गया है कि किस जिले में कितना पोस्ट पे आपका जो कि वैकेंसी चलने वाला है महिला के लिए और फीमेल कैंडिडेट, जितने भी फीमेल कैंडिडेट हैं और जो कि मेल कैंडिडेट हैं दोनों के लिए। तो आपको फ्रेंड चेक कर लेना है अपने जिला अनुसार। अगर आप आते हैं तो ईजिली अप्लाई करेंगे। ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, इसको आप लोग जरूर एक बार चेक करेंगे अपने स्तर पर। मैं फ्रेंड आपको बेसिकली नोटिफिकेशन के बारे में बता देता हूँ कि जैसा मैंने फ्रेंड आपको बताया जो स्टार्टिंग डेट आपका बाईस जनवरी से शुरू होने वाला है। फीस जो लग रहा है फ्रेंड वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पोस्ट आपका जो पोस्ट है फ्रेंड कांस्टेबल को लेकर के फ्रेंड वैकेंसी है और काफी अच्छी खासी फ्रेंड जो कि वैकेंसी है। आपका जो फ्रेंड जॉब लोकेशन होने वाला है वो झारखंड ही रहेगा, याद रखेंगे। और यहाँ पे एज जो फ्रेंड बताया गया है एक अगस्त 2023 से आपका एज कलेक्ट किया जाएगा। मिनिमम 18 से मैक्सिमम आप 25 साल के बीच में अगर आप आते तो ईजिली फॉर्म को भर सकते हैं। और बाकी जो एस सी एस टी या पर एज में है उनको छूट मिला जाएगा। और जो वैकेंसी पोस्ट है फ्रेंड टोटल वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है फ्रेंड चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पोस्ट पे टोटल फ्रेंड वैकेंसी फ्रेंड आपका जो कि आया हुआ है यहाँ पे कांस्टेबल को लेकर के झारखंड में फ्रेंड। तो काफ़ी अच्छी खासी फ्रेंड पोस्ट आपको दिया गया है, चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पोस्ट फ्रेंड आपको देखने के लिए मिलता है, देख सकते हैं। तो आपको फ्रेंड फॉर्म को फिलअप करना है। और जो फ्रेंड क्वालिफिकेशन है, क्या हाइट है, वो चलिए मैं बताता हूँ आपको। आपको फ्रेंड यहाँ पे दो हिस्सों में कैटेगरी वाइज वैकेंसी आपको बांटा हुआ है, आपको देखने के लिए मिलेगा। रेगुलर कैंडिडेट के लिए फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं तीन हज़ार सात सौ निन्यानवे पोस्ट है। और वहीं पे फ्रेंड बैकलॉग कैंडिडेट जो जितने भी फ्रेंड उसके लिए ग्यारह सौ बीस वैकेंसी यहाँ पे फ्रेंड पोस्ट आपका रखा गया है। तो ये आपको फ्रेंड देखने के लिए मिलता है ग्यारह सौ बीस पोस्ट जो कि बैकलॉग के लिए और रेगुलर के लिए तीन हज़ार सात सौ निन्यानवे पोस्ट आपको देखने के लिए मिलता है। सबसे बड़ी बात है फ्रेंड इसमें क्वालिफिकेशन, आपको जो क्वालिफिकेशन फ्रेंड लग रहा है, अगर आप जो कि मैट्रिक पास आउट है, आप टेंथ क्लास पास आउट है तो ईजिली इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मतलब कि फ्रेंड इस फॉर्म को भरने के लिए हाईएस्ट क्वालिफिकेशन का आपको जरूरत नहीं है।
झारखंड कांस्टेबल को लेकर के फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें फ्रेंड क्वालिफिकेशन जो बताया गया है, अगर आप जो कि हाई स्कूल पास आउट हैं, ओनली फॉर टेन क्लास अगर आपने पास आउट कर लिया तो आप इजीली इसके लिए एलिजिबल हैं। आपका एज अठारह साल हो चुका है तो आप इजीली इस फॉर्म को, वैकेंसी को भर सकते हैं। जो फ्रेंड इसमें फिजिकली टेस्ट के लिए फ्रेंड जो हाइट लगने वाला है मेल कैंडिडेट का, जो जनरल बीसीई या ईबीसी से आते हैं तो 160 सेंटीमीटर चाहिए और एससी एसटी कैंडिडेट को 155 सेंटीमीटर चाहिए और फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पे 148 सेंटीमीटर चाहिए। तो काफ़ी अच्छी फ्रेंड जो कि आपका वैकेंसी में रिक्वायरमेंट है जो आपको फ्रेंड यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। आपका हाइट भी बहुत ही कम मांगा जा रहा है यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट का भी और मेल कैंडिडेट का भी। यहाँ पे फ्रेंड चेस्ट का साइज आपको जो मांगा जाता है फ्रेंड मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे अगर आपको देखना है तो उसका भी यहाँ पे फ्रेंड पहले ही बता दिया गया है। जनरल के लिए और बीसी के लिए ईबीसी कैंडिडेट जितने भी आते हैं इक्यासी सेंटीमीटर चाहिए और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए सेवेंटी सेंटीमीटर यहाँ पे फ्रेंड चाहिए। बाकी फ्रेंड जो आपका रनिंग होने वाला है वो आपको फ्रेंड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। मेल कैंडिडेट के लिए फ्रेंड कितना यहाँ पे दस किलोमीटर आपको रनिंग करना है सिक्सटी मिनट में और S C S T candidate को फ्रेंड दस किलोमीटर रनिंग करना है सिक्सटी मिनट, मतलब रनिंग का फ्रेंड जो कि दोनों का सेम है। जितने भी फ्रेंड एस सी कैंडिडेट आते हैं या एस टी या ओ बी सी या बी सी जनरल, सभी का फ्रेंड रनिंग टाइमिंग और रनिंग किलोमीटर सेम ही आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। सिर्फ फ्रेंड आप फीमेल कैंडिडेट का अगर देखेंगे तो आपका पाँच किलोमीटर रनिंग करना है और चालीस मिनट के अंदर में। तो काफ़ी फ्रेंड अच्छी खासी फ्रेंड आपको टाइमिंग दिया गया है, चाहे मेल कैंडिडेट हो या फिर फीमेल कैंडिडेट। तो आप एक घंटे के अंदर में ईजिली जो है कि दस किलोमीटर को आपको जो कि क्रॉस करना है और फीमेल कैंडिडेट को फ्रेंड जो कि पाँच किलोमीटर चालीस मिनट में आपको क्रॉस करना है। तो ये फ्रेंड इसका रिक्वायरमेंट है। आपका राइटिंग एग्जाम होने वाला है, बाकी पीईटी पीएसटी टेस्ट होने वाला है, जो सिलेक्शन प्रोसेस है फ्रेंड। बाकी का इन्फॉर्मेशन के लिए फ्रेंड आपको नोटिफिकेशन को चेक कर लेना है, जो मैं जो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको चेक कर लेंगे। सारा डिटेल्स फ्रेंड इसमें बताया गया, एग्जाम पैटर्न कितने अंक का फ्रेंड आपका एग्जाम होने वाला है, एक सौ नंबर का या किस तरह का सारा चीज़ इसमें बताया गया है। ओ एम आर सीट पे फ्रेंड आपका जो कि एग्जाम होने वाला है, तो ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसलिए फ्रेंड आपको जो कि एक बार नोटिफिकेशन को जरूर चेक कर लेना है, जो किलोमीटर है, जो सारा चीज़ मैंने आपको अपने तरीके से गाइड कर दिया। आप लोग एक बार नोटिफिकेशन को देखेंगे तो समझ में फ्रेंड आ जाएगा। जो फ्रेंड आपका सिलेक्शन प्रोसेस है, कटअप जो जाने वाला है, वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो इसको फ्रेंड आप लोग जरूर चेक कर लेंगे एक बार अपने स्तर पर। तो I hope कि फ्रेंड वीडियो आपको अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड एक लाइक करके बताएं, चैनल पे नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए friend thank you so much.